Hello friends, welcome to ojasstudy। तो देख रहे हैं हम इकोनॉमी डेटा। चलिए देखते हैं टोटल एनर्जी जनरेशन 2018-19 की अगर बात की जाए तो 1376 बिलियन यूनिट जो है एनर्जी जनरेट की गई है। ओके, बस इतना याद रखना है, 1376 बिलियन यूनिट 2000 इतना है। और इसके बाद total power generation in India, power generation हमने कितना किया है 2018-19 में, तो थर्मल पावर सबसे ज़्यादा हमने 63.5% इससे हमारी पावर जनरेशन हुआ है। और इसके बाद है, अ, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज से 21.8% और हाइड्रो पावर से 12.7% और न्यूक्लियर पावर से 1.9% एनर्जी जनरेट हुई है। यूपी की जीडीपी में सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन, तो सर्विस सेक्टर का कंट्रीब्यूशन 48.0% है। किसकी जीडीपी में? उत्तर प्रदेश की जीडीपी में सर्विस सेक्टर। बाकी इनका मध्य प्रदेश बिहार वाले देख लेना आप। ग्लोबली टॉप एक्सपोर्टर्स, जो ग्लोबली टॉप एक्सपोर्टर हैं, जो सबसे ज़्यादा बाहर के, जो पूरे विश्व की बात की जाए तो जो सबसे ज़्यादा एक्सपोर्टर कहाँ है क्या है, तो एक्सपोर्ट करने में सबसे ज़्यादा कौन है? अमेरिका नंबर 1 है, यूके दूसरे नंबर पे, जर्मनी तीसरे नंबर पे और भारत का 8वां रैंक है एक्सपोर्ट करने में, यानी कि, आ, निर्यात करने में। इंडिया की जीडीपी का कितना परसेंट खर्च करती है और किन किन सेक्टर में खर्च करती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए एक्सपेंडिचर ये इंडिया किन सेक्टर में और कितना अपने जीडीपी का खर्च करती है, तो एजुकेशन का खर्च करती है 3.0%, हेल्थ पे खर्च करती है अपने जीडीपी का 1.5% और अदर्स पे करती है 2.9%। अब ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, नेशनल हेल्थ पॉलिसी कहती है कि हेल्थ सेक्टर में 2.5% कम से कम इन्वेस्टमेंट हर एक कंट्री को करना चाहिए, लेकिन ये क्या करते हैं 1.5% अपने जीडीपी का खर्च कर रहे हैं, तो बहुत ही कम है। नेक्स्ट है जीडीपी में capita net state domestic product at current price 2011-12 series के एज ऑन 28/2/2019 गोवा, हाँ पर कैपिटा अगर जीडीपी की बात की जाए जहाँ पे डोमेस्टिक की, तो गोवा की सबसे ज़्यादा इनकम है, इसके बाद दिल्ली की इनकम है, इसके बाद सिक्किम की है, सबसे कम जीडीपी बिहार की है, ठीक है। और यूपी नीचे से दूसरा है, यानी कि यूपी सबसे लास्ट में अगर बात की जाए तो यूपी के सबसे लास्ट यानी कि बिल्कुल लास्ट में बिहार हो जाएगा, ये पर कैपिटा जीडीपी, ठीक है। गोवा की सबसे ज़्यादा है, तो आप जानते हैं गोवा, अभी देखेंगे कि पैसों में यानी कि सबसे ज़्यादा इनकम उन्हीं की है। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखिए सबसे ज़्यादा सब्सिडीज हम किस पे देते हैं, फूड पे देते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सबसे ज़्यादा सब्सिडी हम कहाँ कहाँ देती है हमारी सरकार, तो फूड पे देती है, फर्टि-, दूसरे नंबर फर्टिलाइजर पे देती है, तीसरे नंबर पे पेट्रोलियम पे देती है। ये डाटा याद रखने की जरूरत नहीं। Reformance, uh, performance of state and union territory on SDG, कंपोजिट इंडेक्स नीति आयोग बनाता है, SDG composite sustainable development goal composite index NITI Aayog बनाता है, तो ये पूछ लेगा। तो सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस अगर अच्छा एसडीजी में हिमाचल प्रदेश का है, दूसरे नंबर पे केरला है, तीसरे नंबर पे चंडीगढ़ है, और उत्तर प्रदेश का बयालीसवां स्थान है, जो कि स्थान ही नहीं है तो एस्पिरेंट है, और अभी ये भी पूरा कोई कंप्लीट नहीं किया है, फ्रंट रनर था हिमाचल प्रदेश जो नंबर वन पे था। अभी कोई अचीवर नहीं है, मैंने यहाँ पे लिखा है अभी तक कोई अचीवर नहीं है। जीडीपी एसडीजी यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को अचीव नहीं किया है, जो उसके सत्रह गोल हैं उनको अचीव नहीं किया है। एक इसके बाद रेमिटेंस, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको मिल जाएगा। रेमिटेंस रिसीव्ड इन 2018, ये कितना रिसीव हुआ इससे इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कहाँ कहाँ से सबसे ज़्यादा रेमिटेंस आने के लिए, मतलब सबसे ज़्यादा रेमिटेंस किसको आया है, इंडिया में आया है, दूसरे नंबर पे चाइना में आया है, तीसरे नंबर पे मैक्सिको में आया है। अब देखिए रेमिटेंस क्या होता है, जैसे आपके कोई भी लोग, अगर हमारा प्यारा भारत है और हमारे ही लोग, जैसे कोई सिंगापुर में रह रहा है, कोई अमेरिका में रह रहा है, तो ये लोग क्या करते हैं, अपने घर वालों के लिए पैसे भेजते रहते हैं, तो वही होता है रेमिटेंस। तो सबसे ज़्यादा रेमिटेंस अगर कोई देश कलेक्ट किया है जहाँ पे भेजा गया है तो इंडिया को आया, दूसरे नंबर चाइना, तीसरे नंबर मैक्सिको, और सबसे ज़्यादा सिंगापुर से रेमिटेंस आया, यानी कि सिंगापुर के लोग हमें, हमारे लोग हमें पैसे भेजे हैं। इसके बाद दूसरा है मॉरिशस, तीसरा है नीदरलैंड। और मार्च एंड 2019 में इंडिया का एक्सटर्नल डेप्ट वाज डॉलर five four three point zero billion था। टोटल इंक्रीज, टोटल कितना इंक्रीज हुआ, 13.7 बिलियन डॉलर से इंक्रीज हुआ, जो कि 2.6% है। तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं था, वही इंपॉर्टेंट था जो कि मैंने ऊपर डिस्कस किया। The external डेप्ट on GDP ratio stood at 19.7 at March and 2019। ये इंपॉर्टेंट नहीं है। एक्सटर्नल डेप्ट के कंपोनेंट्स, ये भी ज़्यादा कोई इंपॉर्टेंट नहीं, इसको छोड़िए। नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, अब देखिए टॉप तीन state wise pattern of land use net sown area, कुल बोया गया सबसे ज़्यादा अगर कोई बोई गई एरिया कहाँ पे है, तीन स्टेट की बात की जाए तो राजस्थान नंबर वन है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा बोने योग्य बोया गया या उगाए गए अनाज थे एरिया वाइज। दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र है, तीसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश है। अब सकल बोया गया, सकल बोया गया ग्रास सोन एरिया, आप पूरा देख लेना, यहाँ पे हिंदी में मैंने लिख दिया सकल बोया गया, तो सबसे ज़्यादा बोया गया ये उत्तर प्रदेश में, दूसरे नंबर पे राजस्थान, तीसरे नंबर पे मध्य प्रदेश। यहाँ पे कुल की बात की गई, यहाँ पे सकल की बात की गई, ध्यान दीजिएगा। नेट इरिगेशन एरिया, सबसे ज़्यादा इरिगेशन एरिया किसके पास है, उत्तर प्रदेश के पास है, दूसरे नंबर मध्य प्रदेश, तीसरा नंबर राजस्थान। और ग्रास इरिगेटेड में भी, ग्रास यानी कि सकल इरिगेटेड एरिया में भी यही सीरीज रहेगी, UP, Madhya Pradesh, Rajasthan. Ease of doing business में सबसे कम रैंक 2017 के हिसाब से अरुणा, अरुणाचल प्रदेश की थी, दूसरा है मेघालय की, तीसरा है लक्षद्वीप की, और चौथा है सिक्किम की, पांचवा मणिपुर की। इस तरह से अरुणाचल प्रदेश की सबसे कम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस थी। अब इसको याद कैसे रखेंगे? देखिए अरुणाचल प्रदेश क्या है, अभी गए थे अमित शाह जी अरुणाचल प्रदेश में, या हमारा इधर, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश को क्या करता है, चाइना कहता है कि हमारा है, और चूंकि विवाद है, विवाद होने की वजह से यहाँ पे कोई बाहर के लोग यहाँ पे एफडीआई इन्वेस्टमेंट नहीं होता, और इन्वेस्टमेंट नहीं होता तो यहाँ पे का कंपनी वंपनी नहीं लग सकते, किसी तरह का हम यहाँ के मिनरल्स का दोहन भी नहीं कर सकते, जिसकी वजह से यहाँ की जीडीपी बहुत ही कम है और यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट का साधन नहीं है, यहाँ पे कोई कुछ हम यूज़ नहीं कर सकते हैं, तो बेरोजगारी है प्लस आमदनी कम है। तो इस तरह से अरुणाचल प्रदेश का क्या है, सबसे कम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, यहाँ पे हम बिजनेस सेटल ही नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि हम अगर बाहर के लोग भी अगर यहाँ पे कंपनियाँ लाना चाहे तो चाइना हमसे, चाइना से विवाद है, ये पूरे अरुणाचल प्रदेश को ही अपना मानता है। नेक्स्ट देखिए, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में सबसे ज़्यादा रैंक किसकी है? आंध्र प्रदेश की। यानी कि आंध्र प्रदेश में बिजनेस करना बहुत ही आसान है, जल्दी से आप सेटअप कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे तेलंगाना है, तीसरे नंबर पे हरियाणा है, चौथे नंबर पे झारखंड है और पांचवें नंबर पे गुजरात है। यूपी का नाम ही नहीं है क्या? नीति आयोग के ease of doing farm business, अब देखिए कृषि बिजनेस में सबसे ज़्यादा कौन है? महाराष्ट्र है अगर कृषि बिजनेस में, दूसरे नंबर पे गुजरात है, तीसरे नंबर पर राजस्थान है, चौथे नंबर पे मध्य प्रदेश है। यह है इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 का डेटा। नेक्स्ट देखते हैं रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस। तो रिन्यूएबल बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको यहीं से क्वेश्चन मिल जाएगा। देखिए रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस में अगर बात की जाए, थोड़ा मैं इसे बड़ा करता हूँ, एक मिनट। हाँ, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस की अगर बात की जाए तो इसको बस यही याद रखिएगा कि कौन-कौन क्या-क्या होता है। रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस में विंड आता है, सोलर आता है, बायोमास आता है, स्मॉल हाइड्रो पावर आता है। और थर्मल एनर्जी सोर्सेस में कोल आता है, डीजल आता है, गैस आता है। तो इन्हें आप ध्यान दीजिएगा। रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेस में कर्नाटका नंबर वन है, दूसरे नंबर पे तमिलनाडु है, तीसरे नंबर पे गुजरात है, चौथे नंबर पे महाराष्ट्र है और पांचवें नंबर पे राजस्थान है। ये 2019 डेटा, लेटेस्ट डेटा के हिसाब से है। इसके बाद है विंड में, देखिए विंड एनर्जी में कौन है नंबर वन? तमिलनाडु है, बस यही नंबर याद रखिएगा। सोलर एनर्जी में कौन नंबर वन है? कर्नाटका है। बायो पावर में, यानी कि बायो पावर में कौन है? ये महाराष्ट्र है। स्मॉल हाइड्रो पावर में कर्नाटका नंबर वन है। और वेस्ट टू पावर में महाराष्ट्र नहीं, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, ठीक है, ये जरूरी नहीं है, ये आते हैं, इसको मैंने इसलिए लिखा है। अब यहाँ पे देखिए नोट, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन विंड पावर से हुआ है, दूसरे नंबर पे सोलर है, तीसरे नंबर पे बायोमास पावर है और चौथे नंबर पे स्मॉल हाइड्रो पावर। तो ये यहाँ पे खुद यहाँ पे लिखा गया है, आप देख लीजिएगा। ये ये भी ध्यान रखना है कि सबसे ज़्यादा विंड में हुआ है, दूसरा सोलर पे हुआ, तीसरा बायोमास का एनर्जी से। और इसके बाद ये भी याद रखना है कि विंड में कौन नंबर वन है, सोलर में कौन नंबर वन देश हमारा राज्य है, तीसरे नंबर पे, इस तरह से इसको भी याद रखना, दोनों तरीके से याद रखना, दोनों तरह से क्वेश्चन बन सकते हैं। अब थर्मल, थर्मल पावर की यानी थर्मल एनर्जी की बात की जाए तो थर्मल पावर में महाराष्ट्र नंबर वन है, बस यूपी का तीसरा नंबर है, वो पूछेगा नहीं। और इसके बाद थर्मल पावर में आपको जानते हैं कोल आता है, डीजल आता है, गैस आता है, लिग्नाइट आता है। तो कोल में महाराष्ट्र नंबर वन है, डीजल में तमिलनाडु नंबर वन है, गैस में गुजरात नंबर वन है और लिग्नाइट का मैंने लिखा नहीं है, लिग्नाइट का पूछेगा भी नहीं क्योंकि इतना ही कोल डीजल गैस से ही मिल जाएगा आपको। अब देखिए लार्ज हाइड्रो में ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लार्ज हाइड्रो की बात की जाए तो हिमाचल प्रदेश नंबर वन है, उत्तर यूनाइटेड किंगडम नहीं, ये है यूके यानी कि उत्तराखंड, कर्नाटका तीसरे नंबर पे, और इस तरह से आप देख लीजिएगा। ग्रांड टोटल एनर्जी में महाराष्ट्र यानी कि सबसे ज़्यादा अगर एनर्जी का प्रोडक्शन हुआ है तो किसमें हुआ है, महाराष्ट्र में नंबर वन है, गुजरात दूसरे नंबर पे, तमिलनाडु तीसरे नंबर पे और यूपी का पांचवा पांचवा स्थान है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा कि ग्रांड सबसे ज़्यादा टोटल एनर्जी प्रोडक्शन में महाराष्ट्र नंबर वन, गुजरात दूसरे नंबर पे, तमिलनाडु तीसरे नंबर पे, चौथे पे कर्नाटका है और पांचवें नंबर पे हमारा यूपी है। सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कहाँ कंज्यूम होती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो इंडस्ट्रीज में सबसे ज़्यादा होती है लगभग 42 परसेंट, ये फोर्टी टू परसेंट कोई जरूरी नहीं, मायने नहीं रखता, लेकिन सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रीज में होता है। दूसरे नंबर डोमेस्टिक प्रोडक्ट्स में, डोमेस्टिक में होता है यानी कि हाउस होल्ड में, और तीसरा नंबर है एग्रीकल्चर में हम खर्च करते हैं, और चौथा है कमर्शियल यानी कि कंपनियों में, और अदर में और ट्रेन में वन परसेंट। नेचुरल गैस कहाँ खपत हुई, नेचुरल गैस की हम खपत सबसे ज़्यादा कहाँ कहाँ करते हैं इंडस्ट्रीज वाइज में, तो फर्टिलाइजर इंडस्ट्रीज में सबसे ज़्यादा हम नेचुरल गैस का यूज करते हैं, दूसरे नंबर पावर एंड जनरेशन में करते हैं, तीसरा है ट्रांसपोर्ट में करते हैं। सबसे ज़्यादा पेट्रोल खपत, पेट्रोल की खपत हमने कहाँ किया, रिटेल में किया, खुदरा में और डोमेस्टिक में हमने किया, यही है, ठीक है, thank you.